दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी में निकली एक बहुत बड़ी भर्ती के बारे में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए इस भर्ती से रिलेटेड पूरी जानकारी देने वाले हैं। जैसे दोस्तों, आपके लिए यहाँ पर कौन-कौन से पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकली हुई हैं, उन पोस्ट में आपको अप्लाई करने के लिए आपकी जो एज लिमिट है, आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, आपकी हाइट, वेट, चेस्ट, मतलब जो भी चीज़ की रिक्वायरमेंट है पूरी की पूरी बताने वाले हैं। इसके बाद में दोस्तों हम आपको ये भी बताएंगे कि ये जो भर्ती है वो कौन से स्टेट के लिए निकली हुई है और ये जो भर्ती है इसमें कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के जो कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद में दोस्तों हम आपके लिए ये भी बताएंगे कि ये जो भर्ती है इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से कब तक होंगे और ये भर्ती कब से कब तक कराई जाएगी। तो दोस्तों पूरी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा क्योंकि वीडियो आपके बहुत काम की है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यार कि आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और अगर आप इंडियन आर्मी में तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि दोस्तों आपके लिए हमारे चैनल पर इंडियन आर्मी की वैकेंसीज के साथ साथ उनके रिटन एग्जाम के लिए भी तैयारी कराई जाती है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो ये है दोस्तों वो नोटिफिकेशन जो कि मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखी हुई है। तो सबसे पहले तो आपको बता दें दोस्तों कि ये जो भर्ती है वो 25 मार्च 2021 से 6 अप्रैल 2021 के बीच में कराई जाएगी, ठीक है। इस भर्ती की जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 24 जनवरी 2021 से 9 मार्च 2021 के बीच में आपके दोस्तों कराए जाएंगे, ठीक है। तो आज है दोस्तों 23 जनवरी और 24 जनवरी यानी कि कल से इस भर्ती की जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होंगे वो इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट www.joinindianarmy.nic.in पे आप कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कौन-कौन सी पोस्ट के लिए भर्ती निकली हुई, सबसे पहले आपको ये बता देना चाहता हूँ मैं दोस्तों। तो यहाँ पर जो भर्ती निकली हुई है दोस्तों सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर निकली हुई है। जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं सोल्जर जनरल ड्यूटी। तो सबसे पहले मैं आपके लिए सोल्जर जनरल ड्यूटी में क्या क्या चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी आपको बता देता हूँ। आपकी जो एज लिमिट है दोस्तों सोल्जर जनरल ड्यूटी यानी कि जीडी के लिए साढ़े सत्रह से इक्कीस साल होने चाहिए। एज लिमिट आपकी साढ़े सत्रह से इक्कीस और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होना जरूरी है। हाइट आपकी 169 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर और आपको क्लास टेंथ सिंपल पास होना जरूरी है, जिसमें दोस्तों आपके 45% मार्क्स होना जरूरी है और आपके जो किसी भी सब्जेक्ट में 33% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ आपको और बता देना चाहता हूँ कि अगर आप क्लास ट्वेल्थ या फिर क्लास मतलब ग्रेजुएशन पास हैं और आप जीडी में भर्ती देख रहे हैं दोस्तों, तो आपके लिए यहाँ पर जो परसेंटेज है वो कोई भी मैटर नहीं करती है, ठीक है। लेकिन आपके किसी भी सिंगल भी सब्जेक्ट में 33% से मार्क्स कम नहीं होना चाहिए।
उसके बाद में सोल्जर टेक्निकल की बात करते हैं तो सोल्जर टेक्निकल की भर्ती के लिए आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल तक होगी। डेट ऑफ़ बर्थ आपकी एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए। हाइट आपकी 169 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर और आपके लिए इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो है दोस्तों इस प्रकार कि आपको इंटरमीडिएट क्लास पास होना चाहिए। इंटरमीडिएट में आपके पास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश ये चार सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। किसी भी टोटल सॉरी आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज होगी वो 50 परसेंट से कम नहीं होनी चाहिए और आपकी जो ओवरऑल परसेंट किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके 40 परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। तो आप सोल्जर टेक्निकल के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम आपसे बात करने वाले हैं सोल्जर टेक्निकल नर्सिंग असिस्टेंट। अगर आप नर्सिंग असिस्टेंट की भर्ती देखना चाहते हैं तो आपकी एज लिमिट सेम होगी एज टेक्निकल, साढ़े सत्रह से तेईस साल, हाइट आपकी 169 सेंटीमीटर, चेस्ट 77 सेंटीमीटर। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको इंटरमीडिएट पास होना जरूरी है और आपके साथ में आपके पास में दोस्तों फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश सब्जेक्ट होना जरूरी है। ओवरऑल परसेंटेज 50 और किसी भी सब्जेक्ट में 40 परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे सोल्जर क्लर्क्स। तो सोल्जर क्लर्क और स्टोर कीपर की अगर आप भर्ती देखना चाहते हैं तो आपकी जो एज लिमिट है दोस्तों साढ़े सत्रह से तेईस साल, हाइट आपकी 162 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर। यहाँ पर दोस्तों आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन में कुछ बदलाव किया गया है। तो इसमें दोस्तों अगर आप सोल्जर क्लर्क या फिर स्टोर कीपर की भर्ती देखना चाहते हैं तो आपके पास में दोस्तों इंटरमीडिएट आप पास होना जरूरी है। इंटरमीडिएट में आपके पास में दोस्तों मैथ और इंग्लिश होना जरूरी है। 60 परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए और किसी भी सब्जेक्ट में 50 परसेंट मार्क्स से कम आपके नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में आता है सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ और एट पास। इन दोनों में इतना ही अंतर होता है दोस्तों, सब कुछ सेम होता है टेंथ पास और एट पास सोल्जर ट्रेड्समैन में। लेकिन हाउसकीपर और मेस कीपर की जो भर्ती होती है वो दोस्तों ओनली एट पास के लिए होती है और बाकी जो ट्रेड्स बची उनके लिए दोस्तों सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास की भर्ती निकलती है। मतलब आपको टेंथ पास होना जरूरी है। दोनों ही भर्तियों के लिए आपकी जो एज लिमिट है, हाइट है, वेट है, बिल्कुल सेम होता है आपका। एज लिमिट आपकी साढ़े सत्रह से तेईस साल, हाइट 169 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर। लेकिन यहाँ पर कुछ एजुकेशन क्वालिफिकेशन में बदलाव किया जाता है। तो आप अगर हाउसकीपर और मेस कीपर के ट्रेड को छोड़कर किसी और ट्रेड में भर्ती देख रहे हैं तो आपको क्लास टेंथ सिंपल पास होना जरूरी है और आपके 33 परसेंट मार्क्स होना भी जरूरी है, ठीक है। और आप अगर दोस्तों सोल्जर ट्रेड्समैन एट पास की भर्ती देख रहे हैं तो आपको क्लास एट्थ सिंपल पास होना जरूरी है, ठीक है।
तो ये तो बात होगी दोस्तों आपकी कौन कौन से ट्रेड्स की भर्तियाँ निकली हुई हैं वो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे आपके ये जो भर्ती है वो किस स्टेट के लिए निकली हुई है। तो ये जो भर्ती है दोस्तों वो ए आर ओ गोपालपुर की तरफ से निकाली गई है दोस्तों उड़ीसा के लिए। और ये भर्ती है जो 25 मार्च से 6 अप्रैल 2021 के बीच में होगी। और इस भर्ती में दोस्तों ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर नाम दिया गया है दोस्तों। मैं आपको एक एक डिस्ट्रिक्ट का नाम पढ़ के बता देता हूँ, पूरी डिस्ट्रिक्ट्स का नाम आप पढ़ लीजिए। अगर आप इन डिस्ट्रिक्ट से दोस्तों बिलोंग करते हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। तो दोस्तों नंबर वन पे है गजना सॉरी गंजम, गजापति, कंधामाल, बौद्ध, मलका मलकानगिरी, उसके बाद है दोस्तों आपका नवरंगपुर, रयागदा, उसके बाद में है दोस्तों कालाहांडी, उसके बाद में दोस्तों आपकी नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है आपकी नौपाड़ा और कोरापुट। अगर आप इन डिस्ट्रिक्ट्स के रहने वाले हैं उड़ीसा में तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।